क्या मैसेज दूँ मैं लोगों को काम नहीं है इसलिए मैं चलो लोग Salon डालेगा तो लोगों को भी काम मिलेगा वो लोगों का भी टैक्स जाएगा।
और अच्छा अर्न कर सकते हो।
वाह
इधर दो तीन नर्सिंग कंपनीज हैं, आप उनके पास जाएं, अप्लाई करें, अगर आपको अच्छा एक्सपीरियंस है वो आपको जॉब देंगे।
के पास तो अभी पासपोर्ट आने वाला है।
आने वाला है ना।
तो पासपोर्ट आएगा तो आप भाग जाएंगे।
अगले नहीं मैं लाइफ टाइम इधर बैठेगा।
ये देखें जी जीना मरना पुर्तगाल है ਸਾਡਾ क्योंकि पुर्तगाल अपने बिजनेस के लिए जनाब बहुत अच्छा है।
नर्सिंग कंपनीज और केयर गिवर कंपनीज, तो वहाँ पे मैंने किसी को अप्लाई किया और मुझे मालूम भी नहीं पड़ा कि मेरे को किधर से इन, इन लोगों ने कांटेक्ट किया।
So hello guys welcome to my YouTube channel Malik Zada two four two four. तो जनाब आज सलमान मलिक फिर से आप लोगों की खिदमत में हाजिर है और जनाब आज मैं आपको बताने और दिखाने लगा हूँ कि पुर्तगाल में लिस्बन में यहाँ पे लेडीज़ ने कारनामा कर दिखाया। मतलब कि अगर आप एक औरत हैं और पुर्तगाल में लिस्बन में या पूरे Europe में आप अपना Beauty saloon डालना चाहते हैं या अपना कोई भी business स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपने कैसे स्टार्ट करना है। और बहुत ज़्यादा गर्ल्स लेडीज़ वुमेन मुझसे मैसेज करके पूछती हैं कि हमें कितनी इन्वेस्टमेंट चाहिए, क्या रेंट्स वगैरह होते हैं पुर्तगाल में लिस्बन में। तो एक एक चीज़ आपको बताने लगा हूँ। तो जनाब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर तो आप न्यू है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करें। इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको कोई कंसल्टेंसी चाहिए उसके लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। Então vamos comigo, um dois três, vamos। तो जी आज है हमारे साथ India से अनीता और Pakistan से सुमेरा और ये यहाँ पे नेपाली भी हैं जो कि बैठे हुए हैं। आप चाहें तो मेरे कैमरामैन भाई इनको दिखा सकते हैं, आप हेलो बोल सकते हैं। तो एनीवे यहाँ पे एक अच्छी बात क्या है कि तीन कंट्री मिल के एक साथ काम कर रहे हैं और ये लोगों के लिए जो नफरत फैलाते हैं उनके लिए बहुत गुड मैसेज है। तो जी welcome to my YouTube channel Anita ji. पहले तो आप बहुत ही डैशिंग और बहुत खूबसूरत लग रहे हो, ठीक है। तो जनाब आज आप लोगों को बताएंगे कि आपने ये सफ़र कहाँ से स्टार्ट किया, और ऊपर से आप सिंगल हैं और ये सारा सिचुएशन हैंडल करना, सारी चीज़ें मेंटेन करना is not that easy job. Anyway ज़रा आप लोगों को बताएं कि आपने कौन कौन सी यहाँ पे चीज़ों का फेस किया है और कैसे आपने ये अपना छोटा सा खूबसूरत सा business और कहाँ डाला है। Here we go.
इंती दिंती इन <laughs>
थोड़ा ऊंचा बोलें, क्या डर के हैं? आपका ही है ना, ठीक है आप बोलें।
इंती दिंती डाला मैं बहुत छः साल तक बहुत तकलीफ उठाया तीन साल में बहुत तकलीफ उठाया।
हम्म हम्म ये हमारे लोगों को बताएं मतलब।
अभी थोड़ा मैं ये Beauty parlour लगा के लोगों को काम दिया।
हम्म हम्म
फिर बहुत मतलब तकलीफ बहुत उठाया बहुत पैसा भी खर्चा किया मैं।
हाँ हाँ सही। ऑफिस आपका यहीं पे एक Beauty saloon है, कोई और भी है आपका?
हाँ।
ये पहला है, दूसरा है या क्या है?
पहला है पहला है।
पहला है, वाह। और एक चीज़ मुझे बताइएगा, जैसे कि सुमेरा जी भी हमारे साथ हैं, तो आ, मैं पूछना चाहूँगा इनसे तो बाद में ही पूछूंगा, लेकिन पहले आप लोग ये बता दें कि आपने ये Beauty saloon मिल के डाला है, पाकिस्तानी भी हैं नेपाली भी हैं, ठीक है, तो इसमें लोगों को क्या मैसेज देना चाहेंगी?
हाँ।
क्योंकि यहाँ पे हमारे लोगों में नफ़रत बहुत ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो लोग रहते हैं वो मिल बांट के और बहुत प्यार से रहते हैं, ठीक है। लेकिन कुछ लोग हैं जिनका माइंड अभी भी गोबर की तरह ही है, तो आप क्या मैसेज देना चाहेंगे?
हाँ। क्या मैसेज दूँ मैं? लोगों को काम नहीं है, इसलिए मैं चलो saloon डालेगा तो लोगों को भी काम मिलेगा, वो लोगों का भी टैक्स जाएगा।
सही है,
इसलिए मेरे बारे में कभी मैं अच्छा सोचा नहीं, दूसरे के बारे में भी अच्छा सोचा।
नाइस। तो जो इंसान जो इंसान दूसरों के बारे में सोचता है तो अच्छा भी होता है। और आपका यहाँ पे पार्लर का मैंने देखा है। और जनाब ये हम रात को वीडियो शूट कर रहे हैं क्योंकि दिन में यहाँ पे ठीक ठाक रश है, क्योंकि इन्होंने नया नया Beauty saloon डाला है, तो दिन में तो हम वीडियो शूट कर नहीं सकते क्योंकि बहुत कस्टमर इनके पास हैं, क्योंकि ये तीन चार कंट्री मिल के एक साथ मिल के काम करेंगे, चलाएंगे, तो यहाँ पे जनाब सिस्टम थोड़ा अलग हो जाएगा।
चल
आप ज़रा ये भी बता दें कि आपने यहाँ पे कितने वर्कर रखे हैं?
चार।
चार रखे हैं, तो उनके टैक्सेस वगैरह भी ऑफिसली देने होंगे।
चार दे रहे दे रहे
अच्छा, क्या बात है। और क्योंकि अभी आपने ये जैसे कि नया नया स्टार्ट किया है और हम एक महीने बाद भी या दोबारा से भी एक व्लॉग शूट कर देंगे कि हमें कितनी इनकम आ रही है या क्या प्रोसीजर होता है, हमें कुछ बच भी रहा है कि नहीं। तो एनीवे अभी अनीता जी ने जाना भी है, हम सुमेरा जी से अभी बात करते हैं। और Anita ji thank you so much. मेरी दुआ है कि आप लोग बहुत आगे जाएं क्योंकि आपका दिल भी बहुत अच्छा है, आप प्यारे भी हैं। यहाँ पे बॉयज़ का भी सिस्टम है कुछ?
है।
क्या
फेशियल है, पेडिक्योर है।
मैं मैं करवा सकता हूँ?
हाँ कर सकता है, फिर मसाज है।
हाँ, नहीं मसाज करवा लूँगा मैं, ठीक है। और आप चाहें तो यहाँ पे आएँ, विज़िट करें और होप कि आपको यहाँ का स्टाफ वगैरह, यहाँ की सर्विस अच्छी लगेगी।
इतना चाहिए उतना मैं सपोर्ट दे सकता है, हेल्प भी कर सकता है लोगों को।
क्या बात है, क्या बात है, I really appreciate, nice.
मेरे इतना मतलब अंदर से क्या होता है, सब लोग हंस के मिल के रहेगा, वो लोग खुशी हो जाएगा, वो लोगों के पास पैसा हो जाएगा, इतना मेरे को खुशी है। मेरे को कुछ भी नहीं चाहिए। पैसा आएगा जाएगा कितना, फिर वो पेपर ज़रूरी है ना। हमको पेपर मिला तो दूसरा कंट्री में भी जा सकता है, कमा सकता है। मैं नहीं, मैं तो लाइफ में इधर बैठेगा, सब लोग इधर काम करता है, वो वो ऐसा कर सकता है ना।
हम्म सही है। अच्छा अनीता जी, ये भी जाते जाते आप बता दें कि आपको यहाँ पे पुर्तगाल में लिस्बन में कितनी देर होगी?
छः साल हो गया, सात साल चल रहा है, आने वाला है ना अगले।
छः साल में। ओ, आपके पास तो अभी पासपोर्ट आने वाला है, तो पासपोर्ट आएगा तो आप भाग जाएंगे?
नहीं, मैं लाइफ टाइम इधर बैठेगा।
ये देखें जी, जीना मरना पुर्तगाल है ਸਾਡਾ, क्योंकि पुर्तगाल अपने बिजनेस के लिए जनाब बहुत अच्छा है। तो जी अभी हम बात करेंगे और welcome कहेंगे सुमेरा जी को, जो कि ये बहुत ही अच्छी हैं, और इनसे पूछेंगे कि इन्होंने यहाँ पे बहुत कुछ देखा भी है, ये अपना लाइफ का जर्नी भी आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं और इनको welcome कहते हैं। सबसे पहले first of all thank you so much Sumaira ji कि आज आप लोगों को बहुत मज़े की Information प्रोवाइड करने वाले हो। ज़रा आप लोगों को बताएं कि पुर्तगाल लिस्बन में जॉब का बहुत पंगा है, बहुत प्रॉब्लम है, और क्या सिचुएशन है और कहाँ से आपने स्टार्ट किया और क्यों, और Pakistan में थे आप तो Pakistan आप कहाँ से हैं?
जी अस्सलाम वालेकुम।
पहले तो मैं आपको थैंक यू कहना चाहूँगी हमारे पास आने के लिए और वीडियो शूट करने के लिए और लोगों को जो मैसेज देने के लिए कि जो हम हेल्प कर रहे हैं और जो आप अच्छा काम कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया।
एक्चुअली मेरी जर्नी स्टार्ट होती है इन्हीं की वीडियो देख के। हम लोग, मैं और मेरा हस्बैंड दोनों इनकी वीडियोस देखते थे, तो उसके बाद हम लोगों ने इनके जो व्लॉग्स हैं वो देख देख के Portugal का सफ़र हमने स्टार्ट किया। तो मेरे को इतना स्ट्रगल नहीं करना पड़ा। मैं नर्सिंग बैकग्राउंड से हूँ।
वाह।
एक्चुअली मैंने एडमिनिस्ट्रेशन लेवल पे नर्सिंग सुपरवाइज़र की जॉब की हुई है। तो इधर आके मैंने अपनी डिग्रीज वगैरह अटेस्टेशन के लिए दी और ये सब किया। वो कोई भी बात नहीं करता इस बारे में, तो ज़्यादा Information नहीं है नर्सिंग की जॉब कैसे मिल सकती है।
हाँ, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग यहाँ पे आना चाहते हैं India, Pakistan, नेपाल से और वो नर्सिंग का काम करते हैं, उनकी फील्ड मेडिकल से है। तो चलो ये मैसेज भी आप लोगों को दे दें ताकि उनके काम आ जाए।
जी। जी, मैं उनको ये कहना चाहूँगी कि आप अपने डॉक्यूमेंट अटेस्टेशन करवा के आएँ, इधर आके क्यूबलाइजेशन अपनी करवाएं, उसके बाद अपनी जॉब अप्लाई करें, क्योंकि इनको लैंग्वेज का एक बैरियर है। वो लैंग्वेज का अभी मेरे को भी नहीं पता था कि लैंग्वेज चाहिए, इसीलिए मैं अभी केयर गिवर की मैंने जॉब एक कंपनी में स्टार्ट किया।
हम्म।
अगर आपको वेल नॉन इंग्लिश है और आपने अच्छा एक्सपीरियंस है आपके पास, तो आपको कोई भी केयर गिवर की कंपनी किसी अच्छे क्लाइंट्स के साथ, क्योंकि इंग्लिश स्पीकिंग लोग बहुत ज़्यादा हैं इधर, अमेरिकन बहुत ज़्यादा हैं, ब्रिटिश बहुत ज़्यादा हैं। Not only you learn the English और ये जो पुर्तगीज़, लेकिन अगर आपको इंग्लिश अच्छी आती है तो तब भी आप क्लाइंट्स के साथ अच्छे से काम कर सकते हो और अच्छा अर्न कर सकते हो।
वाह।
इधर दो तीन नर्सिंग कंपनीज हैं, आप उनके पास जाएं, अप्लाई करें, अगर आपको अच्छा एक्सपीरियंस है वो आपको जॉब देंगे।
अब के कोई इंसान अगर जिसकी फील्ड मेडिकल से है, क्योंकि यहाँ पे Portugal में लैंग्वेज बैरियर है, तो वो यहाँ पे आके जॉब तलाश कर सकता है।
जी कर सकते हैं अगर आपको अच्छी इंग्लिश आती है तो उसमें भी आप जॉब आपको आते ही मिल सकती है। जैसे मेरा नीफ फॉर नीस वगैरह बाद में बना, मुझे अप्रोच पहले किया उन लोगों ने।
सही। और आपने ये तलाश कैसे किया, किसी साइट से किया, ये भी लोगों को बता दें यहाँ पे
जी, मैंने जस्ट यूट्यूब पे और ये सब देखा था, मुझे कुछ नहीं मिला मेडिकल फील्ड के बारे में, तो मैंने जस्ट गूगल पे सर्च किया नर्सिंग नर्सिंग कंपनीज और केयर गिवर कंपनीज, तो वहाँ पे मैंने किसी को अप्लाई किया और मुझे मालूम भी नहीं पड़ा कि मेरे को किधर से इन, उन लोगों ने कांटेक्ट किया।
इंडीड वगैरह के थ्रू। यहाँ पे थोड़ा सा ट्विस्ट है, ठीक है, मैं आपको गाइड कर दूं। सुमेरा जी ने सिर्फ एक जगह पे अप्लाई नहीं किया, इन्होंने कोई पचास सौ जगह पे किया है, तब मल्टीपल जगह, जगह पे इन्होंने किया है और हर जगह पे इन्होंने किया है, तब कहीं जाके इनको Portugal में जॉब मिली।
नहीं, मल्टीपल प्लेसेस।
तो अभी आप वो जॉब तो नहीं कर रहे और अभी आपने अपनी फील्ड से हटके ये फील्ड भी आपकी ही थी।
जी, मैं आपको बताने लगी हूँ, मैंने मेडिकल से हूँ इसलिए मैं एस्थेटिक हूँ और लेज़र स्पेशलिस्ट हूँ।
ओके।
तो यहाँ पे हम लोग लेज़र हेयर रिमूवल और एस्थेटिक की सर्विसेज, ब्यूटी सर्विसेज सारी, मैं ब्यूटी कंसल्टेंट हूँ तो मैं वो हम लोग इधर करने वाले हैं।
वाह। हाँ।
This is saloon, not only hair saloon, nail saloon और आई लैश Salon. इसमें हम लोग क्या ब्यूटी कंसल्टेंट है कि मैं आपको कुछ भी आपकी ब्यूटी की सर्विसेज हैं, लेज़र हेयर रिमूवल है, आप स्पेक्ट्रा है, कार्बन लेज़र है, हाइड्राफेशियल्स है, कार्बन लेज़र जो आपको स्किन पीलिंग्स है, हम लोग, मैं एस्थेटिक हूँ बेसिकली।
जी।
वाह it's so nice.
मैंने सारा एक्सपीरियंस गल्फ से है मेरा, Pakistan से जस्ट मेरी स्टडी है, तो मेरा आउट ऑफ कंट्री सारा मेरा एक्सपीरियंस है। मैंने सऊदीया में जॉब किया है और बहरीन में किया है, तो मैंने ब्यूटी क्लिनिक्स में किया है। ये तो Salon है, तो इधर Salon में ये लोगों को लेज़र और ये सब कर सकते हैं, तो इसीलिए हम लोग इधर से स्टार्ट कर रहे हैं।
तो ज़रा आप थोड़ा सा ये ब्रीफली लोगों को बताएं, लड़कियों को, गर्ल्स को, कि उनको यहाँ पे India Pakistan में बैठ के कौन सा काम सीख के आना चाहिए जहाँ पे उनको यहाँ पे पुर्तगाल लिस्बन में आके आसानी हो जॉब ढूंढने के लिए।
जी।
और ब्यूटिशियन के हवाले से आप क्या कहेंगे, क्या उनको सीख के आना चाहिए?
जी बिल्कुल सीख के आना चाहिए। अगर मोस्टली लड़कियां इधर आती हैं तो वो क्या वेटर्स की जॉब करती हैं, जहाँ पे उन लोगों को बहुत सारे प्रॉब्लम फेस करने पड़ते हैं।
हम्म।
अगर आपको वेटर्स की नहीं है तो आप क्या किसी ना किसी Shop पे आपको जॉब मिलती है, तो वो तो लड़कों को भी चाहिए। तो क्या है, आपको रश ज़्यादा हो जाता है। ये लेडीज़ की फील्ड है, अगर आप इसमें आप स्पेसिफिकली कुछ सीख के आएंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है। जैसे नेल आर्ट है, नेल है, अगर आप एक ही काम सीख के भी आएंगे तो तब भी आपको जॉब मिलने का चांस है। अगर आपने थोड़ा थोड़ा काम सीखा हुआ और जस्ट घर से ही सीख के आ रहे हैं तो वो आपको फ़ायदा नहीं देगा।
ये कुछ लड़कियां मुझे भी मैसेज करती हैं कि हमें beauty parlour का काम आता है, तो मैंने एक लड़की को एक जगह पे जॉब का अरेंज किया तो उसको सिर्फ कटिंग का ही काम आता था। लेकिन ये है कि आप प्रॉपर काम सीख के आएँ, क्योंकि इससे आपको ज़रा जॉब तलाश करने में और बहुत सारी चीज़ों में आपको हेल्प हो जाती है। तो ये भी पूछते हैं कि इन्होंने पुर्तगाल लिस्बन में ये कितने पैसे लगा के कितनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है तब इन्होंने ये Salon वगैरह डाला है। तो सुमेरा जी, ये ज़रा प्राइवेट सा क्वेश्चन है, लेकिन लोगों को बताना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग पुर्तगाल में अपना business स्टार्ट करना चाहते हैं। तो।